मैं दिपक जी आप से शुरुवात करूँ माता जी डॉक्टर रही परिवार फोर्सेज में भी योगदान दे चुका है लोगों को ये लगता है कि सरकार की अपनी कोई ऐसा फ्रेमवर्क नहीं होगा जहां पर अफसर मीडिया से जुड़े तो जब मीडिया की दुनिया में ए करती है तो उसका आप क्या परिनाम देखती है आज तो फिर भी लोगों को लगता है कि असान है महिला का ब्यूरोक्राटिक फ्रेमवर्क में अपना योगदान देना उस वक्ट जब आपने शुरू कि आप शायर पहली महिला रही जो इन कामों में आपने उत्तिन होकर अप उनको देखके और उनसे सीखने का भी अच्छा मौका हमें मिला लेकिन हाँ ये बात बिलकुल सही है कि जो हम डिरेक्ट रेक्रूट्स आए गवर्में मेडिया में ये नहीं कहूंगी कि कोई नेगिटिव अटिटूट था लेकिन एक थोड़ा सा डिसमिसिव तो जरूर था एक अटमस्टियर है मैं ये नहीं कह सुकूंगी शेद कल्यानी जी का और मुश्किल रहा होगा प्राइविट मीडिया में काम करना हमारा बड़ा प्रोटेक्टिव अटिसमिस्टियर था लेकिन फिर भी एक बार तो ये सुनना पड़ा था कि इस नॉट और मेरे मन में आव दर्शन में एक ब्योर्क्राटिक फ्रेमवर्क में अपनी सेवाएं दे रही हैं अब आज लेकिन P.I.B. जो प्रेस इंफरमेशन ब्योरो है उसका एक स्वरूप बदल गया है मात्र संचार का माध्यम रेडियो या टेलिविजन नहीं रह गया है आज लगभग 80-86 से डिजिटल इंडिया का आधार बना चुके हैं देश में लेकिन उस वक्त जब न्यूस कंजम्शन के या फिर इन्फोटेन्मेंट के माध्यम सीमित थे तो आपको लगता है कि इन्वायमेंट जादा कंट्रोल्ड था इन टर्म्स ऑफ इंटर्फेस विद सिटिजन इसमें जो हुई थी हमारे समय मुझे याद है मुझे से कहा गया कि एक वेबसाइट होनी चाहिए तो हमें स्टी करना पढ़ा पहल कि वेबसाइट वगरा होता क्या है फिर हमनों बैठे और हमने इसका नाम रखा P.I.B.NIC.IN मुझे वो दिन याद है और एक नए कागस पर लिखा क सबसे बड़ा एक सोर्स है